हिंदी की तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियोज की जानकारी भी आपको मिलती रहे इसके लिए घंटी विदावाएं नमस्कार दोस्तों हिंदी क्लासे जो आपका सुभागत है आज हम पड़ेंगे अपना जोध्या चल रहा था भीहरी का उसका दूसरा भाग तो देखिए अगला दोहा कनक कनक्ति सोगुनी मादकता दिकाई कोई खाए बोराए जबू यह पाए बोराए कनक कनक्ति पहले कनक का कारत है श्वर्ण या शोना दन्शंपति से दूसरे कनक कारत है दतूरा कभी क्या बता रहा है कि कनक इन्हें श्वर्ण में शोने में दन्शंपति में दतूरेशे शोगुनी अधिक मादकता मादकता मतब नशा मादकता मतब क्या है नशा अधिकाई अधिक होता है यह यह अदिखता का जो अधिक्ता होती है उसमें अधीक होता है उई खाय बोराये जबू इपाय को खाकर इंसार, यह कहें लोग का हो जते हैं हुजते से हो जते हैं इहीं पाए बोराए और इसको प्राप्त करके इसको श्वरण को या दन शंपत्ति को प्राप्त करके लोग पागल से हो जाते हैं उसे खाने से पागल हो जाते हैं और इसे प्राप्त करने से पागल हो जाते हैं यह कह सकते हैं गमंडी हो जाते हैं अगला देखिए नहीं परागू नहीं मदूर मदू नहीं विखास यहीं काल अलिकली ही सुन्विंजयो आगे कौन हवाल इस दोए में बिहारी जैशिंग को बता रहे हैं एक बार बिहारी जैशिंग के दिरबार में कए तो रजाजven में जैपूर के रजाजेशिंग वो अपनी नवड़ा अलफेस करनी के प्रेम में ये मुह में इस तरह गर्ष्थ थे तो दोहे की मादिम से उनको समझाने की कुशिश की थी कि नहीं प्राग, नहीं मदुर मदू, नहीं विकास ही काल कि नहीं तो अभी प्राग है इसमें नहीं मदुर मदूर नहीं इसमें कोई मदुर रस है नहीं विकास ही काल और नहीं इसका अभी पूरी तरह से विकास हो चुका अली कली शूं बिंड्यो आगे कोन हवाल अली का मतलब होता है बर्मर या बहुरा और कली जो फूल निकलने से परशे कली होती न उसके बारे मताया है कि यह जो बहुरा है अभी से इस कली से इस प्रकार बंद गया है ने तो इसमें पराग है ने मदूरस है और ने यह पूरी बहुरा है इस कली से इस प्रकार बंद गया है आगे कोन हवाल हवाल मतलब दसा तो आगी क्या दसा होगी यहां अली राजा जे सिंग के लिए और कली नगोड़ा जो रानी उसके लिए आया है यह नि राजा के पोद जो जुमत हे मारित ट्वीयों जो ऊट नीच कि और गेंद की का जो सवाव है वे यह एक जैसा बताया गेंद जो खेलने के उती हैना उसका सवाव और नीच वेक्ति का सवाव एक जैसा बताया नीच यह आप गेंद को जो ही मारेंगे या उपर से गिराएंगे जितना उपर से गिराएंगे वापस ज्यादा उचाल लेगी और नीच वेक्टिव को गिराने से या मात्य मारने से मतलब है अपमानित करने से वेक्टि की समझ में मत्य मारने का अपमानित करना और गेंद के समझ में उसे गिराना पटकना या सर से मारना या नीच वेक्टिव को आप जितना अपमानित करोगे वो उतना उचा होगा उतना उपर संग होगा और गेंद को आप जितना नीची गिराओगे उचल कर वापस उ पंतिम तुलास्ट में चौदा नंबर दोस में है द्रिष्टांत अलंकार कुन से द्रिष्टांत समझाने का प्रियास किया है द्रिष्टांत अलंकार ये दोनों आपको ज्यान में रखने इसे दोएके माद्यम से जो बिहारी थे वो राजा जे सिंग को समझाने की कोशीज कर रहे है जब वो मुगलबासा शाजा के अंडर में जो हिंदू राजाओं पर आकर्मन कर रहे थे तो उस समंध में उबतारे जब सिवाजी पर आकर्मन करने के लिए वो तयार हुए उसमें ये दुहा उन्होंने उनको पैस किया तो भीत्र शुट्रत स्वयों शुक्रित का मतलब है श्रूर्थ पुन्ण श्रम व्रिधा का मतलब होता वेड़ दे की विहंक विचार्य है कि वाज है आप क्यों वेड मैं ही सरम कर रहे हो विहएंग का मदलब अपक्सी के रपि आक से यह आप वहड ही क्यों स्रम करने यह ने इसमें कोई पुर्ण है mitad मिलने वला नैहिस्में आपकोई श़्ार्थ है बाज पराय पानी परिह के बाज तुप पराय पानी का मतलता हाथ दूसरों के हाथ में पढ़कर तू पच्छिनों नहीं मारी तू पक्षियों को क्यों मारा है नहीं अपनी जाती के लोगों को यानि एक बांच पक्षि अन्य पक्षियों को मार रहा है वो भी किसी दूसरे के फाइदे के लिए तो उन्होंने बतानी कोशिज किय कि बाज तू दूसरे कोई हाथों में पड़कर अपने पख्षी वर्ग को क्यों मारा है अर्थार्थ राजा जय सिंग को यह समझानी की कुसीज करें कि आप शाजा के अदिन होकर जो हिंदू राजों प्राकरम करें, उनको मार रहें आप ये सा क्यों कर रहें इसमें आपको उन्य तो कोई पुन्य मिलने वाला है नेश में आपको कोई श्वारति छिपा है जो भी कुछ मिलेगा वो शाजा के पास जाएगा लाज लगाम नेमा नहीं नेना मू बस नाई ए मू जोर तुरंगे जो एंसे थी चली जाए नाई का क्या करी है लाज लगाम ने मा नहीं नेना मू बश नहीं यानि मेरी जो नेत्र है मेरी आँकों उपर मेरा बश नहीं है ये लाज रूपी जो लगाम है उसको नहीं मान रहे मेरे जो नेत्र है वो लाज रूपी लगाम को नहीं मान रहे है इनके उपर मेरा वस नहीं है ए मुहजोर तुरंग तुरंग का मतलब होता गोड़ा इस गोड़ा जो अपनी लगाम को जबरदस्थी मुह में दबाके अपनी इच्छा के नुशार जिस तरफ जाना वो जबरदस्थी चला जाता है एंचत ही चली जाए निए एंचत का मतलब जबर्दस्ती ही चला जाता है नाईका क्या बता रही है कि नेत्र है वो लाज रुपी लगाम को नहीं मान रहे वो तो एक मुह जोर गुड़े की बाती जबर्दस्ती इपनी इच्छा के नुशार चले जा रही है इसमे न मुझोर तुरंग जीू उपमा लंकार है कौन सा लं इकला लोग की लोग जुगती शीक्ये सबी मनों महमुनी मेंं चाहत प्य इद्विद्टा कानन शेवत नेन एक सकी दूस्अ सिसे क्या करि 최ई है दूसरा की नेत्रों के बारे में की जौग जुगती शीक्य yn शब महामूनी मेंद एसा लगता है कि आपके नतनों ने तो योक की युक्तियाँ सीख लिये महामूनी मेंद में चलाखकने कामदेवुषे कामदेवुशे यूप की यूप्तियां सीक लिए चाहत पिये अधवीक्त्ता आप पिये से अधवेत्ता मिलन में एक हो जयना वह एक रूपत चाहरी है कान सेवत्नेन और आपके जो यह कानों को सेने वाली यानि कानों तो गलंबी जो नेत्र है आपके वो अप्य से दित्ता चारे मिलन चारे एक दूसरा अर्थ यह भी इसका होता है कि योग युगती सीखने के लिए कानन के दो अर्थ निकले एक तो कान और एक कानन का अर्थ निकल रहा है वन या जंगल यह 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 योग स्काइतमों को प्राप्त करने के लिए कानन शेवत ने यर्बन के और प्रस्तान करता है किस्की औरश्थान करता है वर क्योंत्य। में took करता है वह जो नंस वात निकलेस या स्लैस अलंग कारे कुइसा अ झाल झाल